UFC 256 Tony Ferguson Charles Oliveira, that will be amazing fight. क्योंकि ये अगर आप फिजिकली देखिएगा टोनी को और charles oliveira को, दोनों दिखने में एकदम सेम टाइप के लगते हैं। Tony Ferguson के पास दो इंच का रीच एडवांटेज है और एक इंच हाइट बड़ा है, लेकिन अगर आप देखिएगा लेंदी स्ट्राइक टाइप से, लेंदी थिन, और लेकिन इन दोनों के फाइट करने के तरीके में बहुत मतलब अलग है, बहुत ज़्यादा अलग है। हम आपको डिस्क्राइब करते हैं। देखिए, Tony Ferguson अगर जाता है फाइट करने के लिए तो he doesn't have a plan, क्योंकि वो बहुत रिएक्टिव टाइप का फाइटर है। ठीक है, हमको ऐसा लगता है कि वो बहुत ज़्यादा एकदम हंड्रेड परसेंट प्लान लेकर नहीं आता है कि हमको ये ये करना है और उसके बाद से ये ये रिजल्ट मिलेगा। हल्का फुल्का तो मतलब एक दो कॉम्बिनेशन या कॉम्बिनेशन सब कोचेज गाइड करते हैं उनको, लेकिन ऐसा नहीं है कि Tony Ferguson को ग्राउंड ही पे गेम खत्म करना है या उसको स्ट्राइकिंग ही पर गेम खत्म करना है। ये सब लिमिटेशन Tony Ferguson के पास नहीं है। Tony Ferguson अपने ओपोनेंट को एक बराज टाइप से स्ट्राइक करता है, मतलब इतना ज्यादा स्ट्राइक करता है, is like he explodes in the octagon, मतलब with many type of combination and many kind of kicks and punches and like rolls, आपको याद ही होगा। और ये वाला फाइट जो है वो अगर आप सोचिएगा और देखिएगा Tony Ferguson की लास्ट वाली फाइट जो जस्टिन गेची के साथ थी, तो उसको भूल जाइएगा और उसके बाद से अगर आप देखिएगा तो Tony Ferguson आपको याद होगा कि Tony Ferguson was the man, जो खबीब को उतना दिन से बात चल रही थी कि खबीब को टक्कर देने के लिए कौन है, तो Tony Ferguson, क्योंकि वो इतना ज्यादा अनऑर्थोडॉक्स था। लेकिन जस्टिन गेची के साथ क्या हुआ वो वाले मैच में, और जो वेट कट उसने किया था अपने को चैलेंज करने के लिए, उसके बाद से फिर उसको एक महीने बाद वेट कट करके उसके बाद से कोरोना वायरस उस वक्त स्टार्ट हो गया था, तो पहला इस तरीके का बहुत बड़ा मैच था। तो मतलब that was, आप कह सकते हैं कि वो सिचुएशन कुछ फाइटर्स के लिए बहुत ज़्यादा एंग्जाइटी भरा था और बहुत ज़्यादा नर्वसनेस हो सकता है। लेकिन उसी सिचुएशन में जस्टिन गेची ने अपना फाइट ऑफ the life जैसा परफॉर्मेंस दिखाया, लेकिन Tony Ferguson ने नहीं दिखाया। तो मतलब आप कह सकते हैं अगर लास्ट वाली फाइट आपने देखी तो Tony Ferguson is not the man आप कह सकते हैं, लेकिन हमको ऐसा नहीं लगता है Tony Ferguson. लेकिन खबीब ने ये बात बोली थी, खबीब जस्टिन गेची के साथ जब मैच हुआ था तो खबीब ने ये बात बोली थी Tony Ferguson बहुत ज़्यादा एज हो गया और मतलब Tony Ferguson को फाइट नहीं करना चाहिए। I don't know why he said that, लेकिन खबीब ने कहा था तो मैंने आपको बता दिया। लेकिन हमको ऐसा नहीं लगता है कि Tony Ferguson is finished. Tony Ferguson का जो लेवल था, जो लगातार बारह मैच जीता था, जो खबीब अब तेरह मैच लगातार जीत चुका है, लाइट वेट डिवीजन में रिकॉर्ड है ये, तो आप कह सकते हैं कि अभी भी टॉप फाइव, पांच छह फाइटर्स को जो लाइट वेट डिवीजन में है, जो टाइटल कंटेंडर के टाइटल कंटेंडर्स हैं, उनको छोड़कर Tony Ferguson सबको हरा सकता है और सबको अगर किसी के साथ मैच होगा Tony Ferguson is the man and Tony Ferguson मतलब जीतेगा, ये पक्की बात है। मतलब उसका लेवल इतना अच्छा है, ठीक है। लेकिन charles oliveira उस तरीके का फाइटर है। आप charles oliveira के बारे में बात कर लेते हैं क्योंकि Tony Ferguson और charles oliveira के बीच मैच है। charles oliveira हमको तीन चार साल से, मतलब तीन चार साल से नहीं, 2018 से इतना ज्यादा वो एक्टिव है कि मेरे रेडार में आ गया था वो। उसकी मैचेस देख रहे थे हम और मतलब उसका जिजित्सु और ग्राउंड गेम इतना अच्छा है कि इतना अच्छा हो गया है, उसके बाद उसने बिल्डअप किया है अपना स्ट्राइक्स और उसका strikes it's like meat and potato type का स्ट्राइक्स है। Tony Ferguson का उसका जस्ट अपोजिट स्ट्राइक है। Tony Ferguson के सामने आप खड़े रहिएगा तो आपको पता नहीं चलेगा कि डबल किक आएगा या तीन किक लगातार आ सकता है, जो it's like a rare thing, कौन ऐसा करता है। कॉम्बिनेशन हमेशा होता है पंचेस एंड किक्स का, लेकिन Tony Ferguson लगातार उसके बाद से फिर स्पिनिंग एल्बो और स्पिनिंग किक्स, अनऑर्थोडॉक्स टाइप का है। और charles oliveira का म्यूटाई और charles oliveira का म्यूथाई, मतलब एक तरीके से म्यूटाई का आपको ब्रेड एंड बटर आप कह सकते हैं, मीट एंड पोटैटो आप कह सकते हैं, एकदम kicks and punches and like straight and effective kind of strikes वो थ्रो करता है। तो ये वाली फाइट अगर ग्राउंड पे जाएगी तो Tony Ferguson, ऐसा भी नहीं है कि Tony Ferguson ब्लैक बेल्ट है ब्राजीलियन जिजित्सु में, तो आप कह नहीं सकते हैं कि charles oliveira चाहेगा Tony Ferguson को ग्राउंड गेम पर, ग्राउंड पर ले जाने के लिए, लेकिन गया तो उसके पास एडवांटेज है। लेकिन Tony Ferguson थोड़ा अनऑर्थोडॉक्स है तो charles oliveira उसको ले जाना नहीं चाहेगा, लेकिन अगर ले जाना चाहेगा तो वो फर्स्ट या सेकंड राउंड में ही ट्राई करेगा, क्योंकि फोर्थ फिफ्थ राउंड में अगर फिटीग उतना ज्यादा वो भी हो गया, Tony Ferguson भी हो गया, उसके बाद से फिर सबमिट करना रहता है किसी को, तो फिफ्थ राउंड में सबमिट करना थोड़ा ज्यादा टफ रहता है क्योंकि आदमी थोड़ा वेट हो जाता है और उसके बाद से फिर पसीने की वजह से सबमिशन लेना और मतलब it's like a very difficult thing. लेकिन charles oliveira अपने को चैलेंज करेगा स्ट्राइकिंग में तो काफी अच्छा उसको कॉन्फिडेंस होना चाहिए, काफी अच्छा उसके पास चांस है, उसको कॉन्फिडेंस होना चाहिए अपने स्ट्राइक में कि वो स्ट्राइक में भी Tony Ferguson से जीत सकता है, क्योंकि Tony Ferguson की लास्ट फाइट उस अगर वो देखेगा जस्टिन गेची के साथ तो मतलब उसको थोड़ा ज्यादा कॉन्फिडेंस आएगा। लेकिन Tony Ferguson को कॉन्फिडेंस आ गया, मतलब कि फर्स्ट राउंड या फर्स्ट राउंड का टू थ्री मिनट्स में काफी अच्छा स्ट्राइकिंग कॉम्बिनेशन पुट कर पाया Tony Ferguson, तो उसके पास से charles oliveira के पास कुछ ऑप्शन नहीं रहेगा बिना ग्राउंड गेम पे जाने के। और अगर दो राउंड या एक राउंड और तीन चार मिनट जो भी, मतलब एक राउंड से थोड़ा सा ज्यादा अगर Tony Ferguson स्ट्राइकिंग में जीत रहा है और ग्राउंड गेम में charles oliveira उसके बाद से बहुत ज्यादा मतलब दोनों वेट हो गए और बहुत ज्यादा स्लिपरी हो गए हैं, तो उसके बाद से फिर charles oliveira के पास बहुत बहुत कम ऑप्शन बच जाएगा। लेकिन charles oliveira हमको ऐसा लगता है कि वो एक विन स्ट्रीक पे है और वो बहुत ज्यादा कॉन्फिडेंट होगा। कॉन्फिडेंस यहाँ पे बहुत मैटर करता है, Tony Ferguson कॉन्फिडेंट होगा कि नहीं होगा। जैसे वो हमेशा ओवर कॉन्फिडेंट एक कॉकी टाइप का रहता है, लेकिन उसने इतनी अच्छी विन स्ट्रीक दी है कि उसको आप कॉकी कह नहीं सकते हैं, आपको वो कॉन्फिडेंट ही कहना होगा। और Tony Ferguson ये भी सोच सकता है कि अगर ये वाली फाइट जीतेगा और उसके बाद से अगर खबीब आता है थर्टीएथ फाइट के लिए जो जीएसपी के साथ होनी चाहिए, खबीब भी चाहता है, लेकिन खबीब मतलब जीएसपी फिर बोल देता है कि नहीं, मतलब ये थोड़ा केओटिक टाइप का हो रहा है। तो मतलब लाइट वेट में अगर खबीब का किसी के साथ मैच होना चाहिए, और Tony Ferguson भी बहुत दिन से पाँच छः साल से, मतलब हम लोग तो जानते ही हैं mma कम्युनिटी में कि पैंडेमिक आ गया किस वजह से, टोनी और खबीब का मैच नहीं हुआ इस वजह से, ऐसा बोलते हैं लोग। It's like a joke type का है, कुछ भी हो गया अर्थ को एक आ जा रहा है, लेकिन Tony Ferguson और खबीब का मैच नहीं होना चाहिए। तो it's like अ बहुत ज़्यादा हिलेरियस टाइप का मतलब मीम्स है आपको खबीब और टोनी का कि मतलब कि क्यों नहीं हो रहा है। तो ये तो ये वाली फाइट होनी चाहिए। और हमको ऐसा लगता है कि अगर खबीब आता है तो लाइट वेट में अगर कोई डिजर्व करता है, अगर ये टोनी मैच जीत जाता है तो I think hundred percent for sure. और ये फाइट उतनी बड़ी नहीं है, लेकिन इतना बार कैंसिल हुई है ना कि ये बहुत बड़ी फाइट हो जाएगी। और जस्ट, uh, हमको ऐसा लग रहा है कि फिर हम टोनी और खबीब के बारे में बात कर रहे हैं, लेकिन बहुत बड़ी फाइट है। So thank you for watching, thank you for listening. और, uh, दोनों एक साथ आप कर सकते हैं, और आप सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट, कमेंट में बात कर सकते हैं कि आपको क्या अच्छा लगा, क्या ख़राब लगा। अगर ख़राब लगा तो प्लीज़ कमेंट, अच्छा लगा तो लाइक बटन तो मतलब it's sufficient.